वेखों स्ट्रेंट्स, हावर यू आल, आई होप, यू आल आर फाइन, टेक आउट साइंस बुक और ओपन पेज नमबर 69 जिस्ट्रेंट्स पहले हम थोड़ा सा प्रिवियस लेक्चर पहले का लेक्चर रिवाइस कर लेते हैं मैंने आपको बताया था कि जब किसी मटेरियल के उपर फोर्स लगती है, ताकत लगती है, तो वो अपनी शेफ को चेंज कर लेता है ठीक है, फिर मैंने आपको एग्जेम्पिल दी कि स्ट्रेच की एग्जेम्पिल दी कि हम किन चीज़ों को खीच सकते हैं फिर मैंने आपको ट्विस्टिट की एग्जेम्पिल दी कि हम किन चीज़ों को मरोड सकते हैं, फिर मैंने आपको बेंड और फोल्ड दोनों की एग्जेम्पिल दी कि किन चीज़ों को हम मोड सकते हैं, फिर मैंने आपको एग्जेम्पिल दी किन चीज़ों को फैला सकते है और किन चीजों को निचोड सकते हैं और मैं आपको working जीती जो आपने working करनी है अब आज के जो हमारा लेक्ट्यर है वो कह रहे हैं आप से how can heat change material जब material पर क्या लग रही थी फोर्स लग रही थी अब material पर क्या लग रही है हीट लग रही है गर्माईश लग रही है अब वो गर्माईश कैसी है किस चीज की है यह देख लेते हैं क्या वो सनलाइट सूरज की रोशनी की है या फिर फ्लैम चूले की है या किस चीज की वो गर्माईश है किस चीज की वो हीट है जो मटेरियल पर लगती है तो मटेरियल क जब किसी material को हम क्या करते हैं गरम करते हैं या उसको heat लगती है गर्माईश लगती है it may change heat can come from the sun अब चाहे वो heat किसे लगे sun सूरच से लगे आफ लैम चूलहे से लगे और from hooter surrounding या फिर आपके heat वाली चीज हो उससे किसी material को क्या लगे heat लगे समझे मेरी बात को जिसे अक्सर सर्दियों में हमारे पापा मामा या पिर कहीं पर हम जाते तो उनका heater होता है कमरे को room को क्या रखता है गरम रखता है समझे अब कहरें material पर वो heat जो है किसे लग रही है तो sun से लगेगी या flame चूलहे से लगेगी या फिर किसी hotter से लगेगी ठीक है आगे कहरें वो कड़ता क्या है विध हीट जब क्या लगती है हीट लगती है अब material केंचेंज material क्या कर लेता है change कर लेता है from one form into another अपनी शकल को वो change कर लेता है दूसरी शकल में कैसे अब देखते है अब material एक material है which is a solid अब वो solid है किसको कहते है ठोस को can change into a liquid वो change हो जाएगा दूसरी फॉर्म में हमारी थ्री फॉर्म से ना solid ठोस लिक्विट पिगला हुआ या पानी और air गैस यानि air हवा अब को solid चीजे वो change हो जाएगी into a liquid लिक्विट फॉर्म में we say it melts इसको कहते हैं melt जब कोई ठोस चीज से कोई ची क्यूब हैं बरफ के टुकड़े freezer में रखें बरफ के टुकड़े होते हैं कितने solid होते हैं ठीक है अब मिन उसको निकाला five minutes या तो ten minutes के लिए छोड़ दिया वो bird जो है क्या करेगी पिगल जाएगी और क्या बन जाएगी liquid form अख्यार कर लेगी वो solid form क्या इख्यार कर लेती क्या अख्यार कर लेगी liquid form अख्यार कर लेगी समझे मेरी बात को अब आरे है example आप बार ओफ चॉकलेट चॉकलेट का एक बार है हमारे पास melt अब वो melt हो रहा है क्यों melt हो रहा है after it is heated अवर आफ लेम उसको हमने चूले के पास रख दिया देखो यह हमारे पास चॉकलेट ब वो जो solid form थी उसने liquid form ठोस शकल ने पानी melt पिगले हुए की शकल अख्यार कर ली समझे मेरी बात को आप कहरें आप पीस ऑफ बटर मैल्ट अब जो मक्षन का पीस है वो पिगलेगा कैसे पिगलेगा अब देखते हैं it is placed in hotter surrounding इसको हमने किसी गरम जगा पे रखा हुआ है पीस ऑफ टोस्ट टोस्ट के ऊपर बटर रखा हुआ है अब क्या हो रहा है वो melted butter on a piece of toast अब वो मक्षन पिगलना शुरू हो गया डबर रोटी के पीस पर यह पिर अगर डबर रोटी के पीस पर मक्षन नहीं है आप लोग देते हैं जब आपा बटर लेकर आते हैं तो इसक उसको रखना भूल गए कहां पर फ्रीजर में और रख दे उसको किचन में अब क्यों थोड़ी दिर के बाद आके देखा तो वह क्या हो गया पिगलना शुरू हो गया solid form से किस form में आ गया liquid form में अब आजो page number 70 पर यहां क्या कह रहे हैं third example देखो under the sun सूरज के अंदर क्या ह इस जाते हैं गोले बन जाते हैं गाले बन जाती है सनो मैं बन जाते हैं अक्सर आप देखतो मरी में कितनी बरफ गिरती है мат to become water फिर वह मेल्ट होकी क्या बन जाता है पानी बन जाता है जीसे बेखो एक हँए तक बरफ गिर रही है कहां पर तो बर्हे यास हो जाते हैं तो फिर वो बरब जो पिघल कर क्या होच बन जाती एप और यह बन जाती पानी ही इस देखो पीडियू M Arleaf, the Teen if Bathowa은 स्क्रावर में जब पिघल ऑन गया water Multigal जब हम पानी को गर्म करते हैं आणा पानी उबलने लगता है पिर क्यातें अचानक छे पानी की भाप निकल ती अंड़ने लगता है पानी किस मोरक जाता है वो हवा में कुछ धिर के बाद अगर आप पानी का चूला कम ना करो तो पानी बिल्कुल क्या हो जाता है खतम हो जाता है समझे मेरी बात को कह रहे हैं water change into steam when it is heated जब हम पानी को गरम करते हैं तो वो change होता जाता है steam के अंदर भाप के अंदर उसने भी क्या कर लिया अपनी shape को form को change कर लिया ये था आपका आज का lecture समझे मेरी बात को मैंने आपको बताया कि जब हीट लगती है तो एक form अपनी दूसरी form में कैसे आ जाती है solid से liquid कैसे हो जाती है ठीक है अब इसके आपकी activity आपनी क्या करना है अपनी notebook open करनी है notebook के बाद हमने activity number one करी थी अभी आपकी activity number two है क्या कह रहे हैं आपसे what happened to the following when they are heated or cooled tick the correct column below अब आपके पास मैंने कुछ material बताएं उनको हम change करेंगे ठीक है और फिर वो क्या बनेगा आगे जाके यह देखते है first column आपने बताना है material का second बनाना है changed by वो किसमे चेंज हो रहे है हम किसमे कर रहे है becomes क्या बनेगा solid बनेगा liquid बनेगा या फिर air बनेगा चाहिए सबसे बटर बंटर को हमने मैंने क्या करा heat थोड़ी सी गर्माईश दी हो क्या बन जाएगा क्या solid doze बन जाएगा noise क्या बन जाएगा liquid बन जाएगा आप यह Thankspper टिक के सब्हूरा है रहा हो एक होले दुबारा पानी पानी को मैं heated गरम करूँगी क्या वो solid बनेगा नो liquid बनेगा नो बलकि क्या बन जाएगा वो goes into the air हवा में ओड़ जाएगा तो इसमें भी आप टिक करोगे फिर कहरें melted chocolate melted chocolate पिगली हुई चॉकलेट है यह मैंने solid chocolate की बात नहीं करी मैंने बात करी यह पिगली हुई चॉकलेट है उसको मैं थंडा कर रही हूँ जब थंडा करने के लिए freezer में रखोंगे तो वो क्या बन जाएगी जो पिगली हुई है वो क्या बन जाएगी solid बन जाएगी तो यहां solid पर टिक करेंगे अगर मैं यह लिखती heated कि मैं उसको गरम कर रही हूँ तो तब आता liquid समझे मेरी बात को इसी तरीके सा आपने एज़ेटिज वर्किंग करनी है neat and clean राइटिंग में अपना बहुत ज़्यादा ख्याल लगएगा कुछ समझ में नय लेक्टर इसको रिवाइस कीजिएगा टेक कियर अल्ला हाफिस